Hello everyone, welcome back to my cooking channel. तो आज मैं लेके आई हूँ shalgam Ka Bharta. तो शलगम सभी जानते होंगे जो ठंडियों के सीज़न में ज़्यादातर के आता है। बहुत सारे लोग इसकी सब्जी भी बनाते हैं, बट आज हम इसका बहुत ही टेस्टी भरता बनाने वाले हैं जो बहुत ही ज़बरदस्त है। तो चलिए बनाने की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम इसको बनाने के लिए यहाँ शलगम लेंगे और इसको अच्छे से वॉश करके इसका छिलका अलग कर लेना है, मतलब इसका छिलका इस तरह से निकाल देना है। तो ये देखिए इस तरह से अगर ताज़े ताज़े शलगम होंगे तो इसका छिलका बहुत आसानी से निकल जाता है। तो यहाँ मैंने इस तरह से इसके सारे छिलके निकाल के रख लिए हैं, ये देखिए। और अब इसको इस पीस में कट कर लेना है, मतलब इस तरह से इसको कट करना है। तो जो कि छोटे-छोटे साइज में कट करेंगे, इसको अभी हम बॉईल करेंगे और बहुत जल्दी बॉईल हो जाएगा। और छोटे-छोटे पीस करेंगे तो अच्छे से मिक्स भी हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको कट किया है। तो ये देखिए कितना ईजिली कट हो जाता है, जैसे कि आलू सेम वैसे ही होता है, बट इसका टेस्ट जो है वो आलू से अलग होता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ ये सारे शलगम इस तरह से कट कर लिए हैं और इसको अब एक बड़े से बर्तन में डाल के और इसको एक या दो बार पानी से वॉश कर लेना है। वैसे तो हमने इसको पहले भी वॉश कर लिया था, बट एक बार कट करने के बाद और इसको एक बार वॉश कर लेते हैं। तो ये देखिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। तो यहाँ मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है और इसको अच्छे से गर्म कर लीजिए। जैसे ही गर्म हो जाता है तो यहाँ लगभग एक चम्मच यहाँ सरसों का ऑयल डाल के गर्म कर लेना है। तो ये मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज किया है, यानी सरसों का ऑयल, और ये गर्म हो गया है। तो यही जो शलगम मैंने वॉश करके रखा है इसको इसमें पलट देंगे और यहीं अब थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर देंगे जिससे कि जल्दी पक जाए और इसमें पूरे में नमक ऐड भी हो जाएगा। और थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, कलर बहुत अच्छा आ जाता है। यहीं थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड कर देते हैं और यहाँ थोड़ा सा पानी ऐड करके बस इसको कवर करके एक सीटी आने तक इसको पका लेना है, यानी बस इसको अच्छे से पकाना है। तो ये देखिए यहाँ मैंने इसको पकने के लिए रख दिया है और जैसे ही एक सीटी आ जाएगी तो गैस को ऑफ करके और बस इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो ये देखिए यहाँ एक सीटी आ गई है। यहाँ अब मैं गैस को ऑफ कर रही हूँ और अब इसको साइड से रख देते हैं, थोड़ा सा ठंडा हो जाता है। यहीं अब एक कढ़ाई ले लेते हैं और अब इसी कढ़ाई में लगभग दो बड़े चम्मच सरसों का ऑयल डाल के गर्म करने के लिए रख देते हैं। जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाएगा, ये देखिए जैसे इस तरह से दिखने लगेगा, यानी अच्छे से गर्म हो गया है, तो यहीं चुटकी भर हींग ऐड कर देंगे। ये देखिए मैंने यहाँ हींग ऐड कर दिया और यहीं लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का ये पेस्ट बना के मैंने हल्का थोड़ा सा मोटा दरदरा सा कूट के इस तरह से रखा हुआ था। आप यहाँ पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन फ्रेश इस तरह से ऐड करेंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इसको ऐड करने के बाद बस इसको हल्का सा पका लेना है और यहीं अब दो बारीक कटी हुई प्याज ऐड कर देंगे। इसको भी हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक पकने देंगे। इस तरह से बीच-बीच में चलाते हुए इसको पका लेंगे।
तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, प्याज जो है वो अच्छे से पक गई है। और यहीं अब हम दो टमाटर की प्योरी ऐड कर देंगे। ये देखिए मैंने यहाँ प्योरी बना के रखी हुई है। इसको ऐड करने के बाद अब यहीं हम इसमें मसाले भी ऐड कर देंगे। यहाँ ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच यहाँ धनिया पाउडर ऐड कर देंगे, एक चम्मच यहाँ सब्जी मसाला ऐड करेंगे, जो आप डेली में सब्जी मसाला यूज करते हैं उसी को ऐड करना है। लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा सा यहाँ काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। बस इसको मिक्स करना है, ढकना है और एक मिनट के लिए पका लेना है, यानी लगभग 40 से 50 सेकंड बस पकाना है इसको। और जब तक ये मसाले पक रहे हैं तब तक हम ये शलगम को भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए पक तो अच्छे से गया है, बस इसको इस तरह से पोटैटो मैशर से या किसी गिलास या कटोरी से अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल महीन कर लेना है, जिससे कि कढ़ाई में महीन करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये प्रोसेस आप कढ़ाई में भी कर सकते हैं। और अब यही चेक करते हैं ये मसाले, मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। तो अब ये शलगम को हम इसमें ऐड कर देंगे। बस इसको मिक्स करना है, गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अच्छे से इसको इस तरह से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मिक्स हो गया है। यही नमक स्वाद अनुसार और ऐड कर देंगे। वैसे तो हमने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया था, बट जो हमने मसाले ऐड किए ना उसमें थोड़ा सा नमक और ऐड कर देंगे, इसलिए स्वाद अनुसार ही ऐड करिएगा। थोड़ा सा यहाँ गरम मसाला ऐड कर देंगे, साथ ही यहाँ कस्तूरी मेथी ऐड कर देंगे इस तरह से क्रश करके। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, एक तो महक इसकी बहुत अच्छी हो जाती है। बस इसको मिक्स करना है। ये देखिए मैंने मिक्स कर दिया इसको, और यहीं अब इसको ढक के लगभग एक मिनट के लिए और पकने देंगे। और ये देखिए ये हमारा भरता बनके रेडी हो गया है। तो लास्ट में बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड करके बस इसको मिक्स करना है। और ये हमारा चटपटा और बहुत ही स्पाइसी मज़ेदार shalgam Ka Bharta बनके रेडी हो गया है। तो आप इसकी सब्जी भी बनाते होंगे, बट एक बार इस तरह से भरता ज़रूर बना के देखिएगा जिसने अभी तक नहीं बनाया है। और जो अलग तरीके से भी बनाते हैं ना वो भी इस तरीके से ज़रूर बना के देखें, बहुत अच्छा टेस्ट है और ये सबको बहुत पसंद आने वाला है। वैसे तो शलगम ठंडियों के सीज़न में ही अक्सर आते हैं, बट अगर और भी कभी सीज़न में मिल जाए तो आप इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए अब इसको गार्निश करेंगे और सर्व करेंगे। तो आप इसे रोटी, चपाती या चावल के साथ सर्व करें, पराठे के साथ या पूड़ी के साथ। तो फिर मिलते हैं इसी तरह एक नए वीडियो के साथ। तब तक thank you for watching friends video. Take care, bye bye.